हेलो दोस्तों, नमस्कार। आप लोग को स्वागत है हमारे channel Surya education help desk में। तो आज इस वीडियो में बात करने वाले हैं मुंगेर विश्वविद्यालय के बारे में। मुंगेर विश्वविद्यालय में यूजी पार्ट थ्री एडमिशन से रिलेटेड आज बात करने वाले हैं। इसके में एक नया अपडेट निकल कर आया है। आप लोग जैसा कि जानते हैं कि आप लोग को इक्कीस दिसंबर यानी कि कल आप लोग को कहा गया था कि एडमिशन की प्रक्रिया आप लोग को शुरू की जाएगी। और आप लोग बता दें कि आज एक न्यू अपडेट आया है इससे रिलेटेड, एडमिशन से रिलेटेड, तो इसी के बारे में बात करने वाले हैं। तो इस वीडियो को पूरा देखिएगा तभी आप लोग को समझ में आएगा। चलिए हम आगे बताते हैं इससे रिलेटेड जो न्यूज निकल कर आई है। दोस्तों जैसा कि आप लोग यहाँ देख सकते हैं, आप लोग एक पेपर, पेपर का कटिंग दिख रहा होगा और यहाँ पर इसी के माध्यम से हम आप लोग को बताने वाले हैं। जैसा कि आप लोग यहाँ देख सकते हैं, दिया गया है स्नातक पार्ट थ्री की नामांकन प्रक्रिया रद्द। जैसा कि आप लोग को यहाँ पर दिया गया है कि स्नातक पार्ट थ्री की नामांकन प्रक्रिया रद्द कर दी गई है, यानी कि आप लोग को जो डेट जारी किया गया था एडमिशन की, कितने तारीख से लेकर कितने तारीख तक आप लोग का एडमिशन होगा, उसे रद्द कर दिया गया है और ये नहीं बताया गया कि अब इसकी एडमिशन प्रक्रिया कब होगी। सबसे पहले तो आप लोग देख सकते हैं, आप लोग को यहाँ पर दिया भी गया है कि अब छः से पंद्रह जनवरी के बीच स्नातक पार्ट थ्री का लिया जाएगा नामांकन, यानी कि आप लोग को रद्द कर दिया गया है, जो डेट जारी किया गया था उसको रद्द कर दिया गया है। और आप लोग को ये भी बता दें कि जो न्यू डेट जारी किया गया है छः से लेकर पंद्रह जनवरी तक, उसकी वो भी हो सकता है आगे बढ़ाया जा सकता है, उसकी भी जो डेट जारी किया गया ये नहीं कन्फर्म है कि उसमें नामांकन आप लोग का होगा। सबसे पहले तो आप लोग यहाँ देख सकते हैं, यहाँ पर दिया गया है कि मुंगेर विश्वविद्यालय के अधिकारियों के बीच के द्वारा कहा गया है कि जो एमयू द्वारा सोमवार की देर शाम सत्र दो हज़ार अठारह इक्कीस के सेशन स्नातक पार्ट थ्री में नामांकन लेकर तिथि की घोषणा कर दी गई थी। इसमें विश्वविद्यालय के द्वारा देख सकते हैं, विश्वविद्यालय के द्वारा इक्कीस दिसंबर मंगलवार से चार जनवरी के बीच इस सत्र के लिए नामांकन की प्रक्रिया आरंभ किए जाने की घोषणा की गई थी, लेकिन विश्वविद्यालय के अधिकारियों के बीच आपसी समन्वय नहीं होने के कारण मंगलवार को नामांकन प्रक्रिया आरंभ होने से पहले ही इसे रद्द कर दिया गया। और आप लोग बता दें कि जो इक्कीस जनवरी से लेकर आप लोग को चार जनवरी तक एडमिशन प्रक्रिया चलने वाली थी उसे रद्द कर दिया गया है। तो अब न्यू डेट जो जारी किया गया है आप लोग को छः जनवरी से लेकर पंद्रह जनवरी के बीच में नामांकन प्रक्रिया चलेगी स्नातक पार्ट थ्री की। तो इसमें तो आप लोग देख, देख लिए कि आप लोग की नामांकन प्रक्रिया क्यों रद्द कर दिया गया है। और यहाँ पर आप लोगों को जो न्यू डेट जारी किया गया है नामांकन प्रक्रिया की, तो छः जनवरी से लेकर पंद्रह जनवरी के बीच में हो सकता है, आने वाले टाइम में हो सकता है इस डेट को भी आगे बढ़ाया जा सकता है, लेकिन अभी कहा नहीं जा सकता कि इसकी तिथि जो छः जनवरी से लेकर पंद्रह जनवरी के बीच है, हो सकता है इसमें नामांकन प्रक्रिया हो भी सकती है और नहीं भी हो सकती है। तो और एक और अपडेट बताना चाहेंगे, जो कैंडिडेट दो हज़ार अठारह बीस, दो हज़ार अठारह के सेशन के हैं उनके लिए ही अपडेट आप लोग बताना चाहेंगे कि यहाँ पर दिया गया है कि जो बैकलॉग कैंडिडेट है, जो प्रमोटेड कैंडिडेट है, उन सभी छात्र छात्राओं को पार्ट टू में नामांकन लेना होगा। यानी कि यहाँ पर यूनिवर्सिटी द्वारा यह भी कहा जा रहा है कि जो कैंडिडेट प्रमोटेड कैंडिडेट है उन सभी को आप लोगों का नामांकन लेना होगा। और यहाँ पर नामांकन लेने में आप लोगों को दस्तावेज बिना जमा किए हुए आप लोगों को सिर्फ ऑनलाइन भुगतान करना होगा, शुल्क जमा करना होगा और नामांकन हो जाएगा और आप लोगों को स्नातक पार्ट टू का फिर एग्जामिनेशन लिया जाएगा। यानी कि आप लोग को दो अठारह के सेशन वाले जो कैंडिडेट हैं उनको फिर से दोबारा एडमिशन लिया जा रहा है। क्यों लिया जा रहा है ये यूनिवर्सिटी ही बता सकती है। और आप लोग समझ सकते हैं, आप लोग पहले भी एक बार पार्ट टू में एडमिशन ले चुके हैं, जो कैंडिडेट प्रमोटेड पार्ट टू में एग्जामिनेशन दिए हैं प्रमोट किए गए उन सभी को फिर से एडमिशन लेने के लिए यहाँ पर कहा जा रहा है। तो आप लोग यूनिवर्सिटी से, यूनिवर्सिटी ने तो सीधे कह दिया गया है, यहाँ पर आप लोगों को कोई अपडेट नहीं दिया गया कि ऐसा क्यों कहा गया, क्योंकि आप लोग पहले से ही इसमें एडमिशन ले चुके हैं पार्ट टू में। तो इसके और इसके डिटेल आने के बाद आप लोगों को इसी चैनल के माध्यम से बताई जाएगी और साथ ही इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब कर सकते हैं। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।